इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Adigesic Tablet का प्रयोग जोड़ों और मांसपेशियों को प्रभावित करने वाली स्थितियों में दर्द, सूजन और सूजन से अल्पकालिक राहत के लिए किया जाता है। कुछ स्थितियां जिनमें Adigesic Tablet का उपयोग किया जाता है वे हैं संधिशोथ, पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस, मांसपेशियों में दर्द, पीठ दर्द, दांत दर्द या कान और गले में दर्द। इसे लें क्योंकि यह सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए निर्धारित है। आवश्यकता से अधिक या अधिक समय न लें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। सामान्य तौर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बेहतर, अधिक सक्रिय जीवन की गुणवत्ता प्राप्त करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Adigesic Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Adigesic Tablet दो दवाओं का एक मिश्रण है, एसिक्लोफेनेक और पैरासिटामोल। ये दवाएं दर्द, बुखार और सूजन यानी कि लालिमा और सूजन के लिए जिम्मेदार रासायनिक दूतों की कार्रवाई को रोककर काम करती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।